नमस्कार, Hamari rasoi यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ एकदम खास्ता, बिल्कुल मार्केट जैसे मूंग दाल की kachori बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी मूंग का दाल, जिसे मैंने दो घंटे पानी में डाल के फुला लिया है। अब हम इसे मिक्सी ग्राइंडर में डाल के हल्का दरदरा होने तक पीसेंगे। इसे महीन पेस्ट नहीं बनाना है, बस हल्का दरदरा पीसना है इस तरह से। इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे और उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल गरम होने पर हम दो पिंच हींग डालेंगे। फिर इसमें जाएगा एकदम बारीक कटे हुए लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। इसे हल्का फ्राई करेंगे। फिर इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। फिर इसमें जाएगा मूंग दाल, जो मैंने दरदरा पीस लिया था। इसे डालकर लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे, जिससे ये आपस में गुठलियाँ जैसा न बन जाए। लगातार चलाने से ये देखिए एकदम भुरभुरा जैसा बन गया है। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालकर इसे अच्छे से चलाएंगे। इसे थोड़ा सा और फ्राई करना है। फिर इसमें डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। अच्छे से मिक्स करके इसे ऑफ कर देंगे। इस तरह से हमारे मूंग दाल की स्टफिंग तैयार हो गई। इसमें मैंने ज़्यादा मसाले का यूज़ नहीं किया है। इसका थोड़ा मीठापन स्वाद ही ज़्यादा अच्छा लगता है कचौरियों में। अब हम आटा लगाते हैं। तो मैंने यहाँ ढाई सौ ग्राम maida लिया है और उसमें स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक दिया है। ढाई सौ ग्राम maida के लिए मैंने यहाँ पे पचास ग्राम रिफाइन ऑयल लिया है। इसमें थोड़ा थोड़ा रिफाइन ऑयल डालेंगे और हाथों से अच्छे से मसलते हुए इसमें मिलाएंगे। कचौरियाँ खास्ता बने इसके लिए ज़रूरी है कि मैदे में रिफाइन को अच्छे से मिलाएं। समोसे के लिए भी इसी तरह से आटा लगाया जाता है। इसे मिलाते हुए चार मिनट हो गए हैं। अब मैं हाथ में इसे लेकर दिखाती हूँ। ये लड्डू की तरह बन रहा है, इसका मतलब ये ठीक है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक सख्त डो बनाएंगे। डो बन जाने के बाद इसे हम दस मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। चूँकि इसमें नमक मिला हुआ है, इसीलिए दस मिनट के बाद ये हल्का सॉफ्ट हो जाएगा। अब हम इसे ढककर थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। पंद्रह मिनट के बाद हम गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाएंगे। कचौड़ियों को तलने के लिए थोड़ा रिफाइन ऑयल डाल के गैस को कम करके छोड़ देंगे। आटा तैयार है। अब हम इसके छोटे-छोटे लोई बना के तोड़ लेंगे।
इसमें से एक लोई उठाएंगे और उसे अच्छे से गोल करेंगे। इसमें मूंग दाल की स्टफिंग को भरने के लिए हाथों से इसे कटोरे जैसा शेप देंगे, इस तरह से। अब हम इसमें एक चम्मच मूंग दाल की स्टफिंग को डालेंगे। ज़्यादा स्टफिंग नहीं डालना है, नहीं तो तलने के समय ये टूट जाएगा। इसे अच्छे से बंद करेंगे और हाथों से ही चपटा करते हुए इसे कचौरियों का शेप देंगे। ध्यान रखना इसमें बेलन का यूज़ नहीं करना है। इसे हाथों से ही अच्छे से कचौरियों का शेप देंगे, इस तरह से। इस तरह से हम और भी कचौरियाँ तैयार कर लेंगे। चार कचौरियाँ तैयार हो गई है। अब हम इसे फ्राई करते हैं। जब रिफाइंड ऑयल एकदम हल्का गर्म हो तभी हम इसमें कचौरियों को डालेंगे। हमें यहाँ यह ध्यान रखना है कि कचौरियों को अंत तक लो फ्लेम पर ही तलना है। लो फ्लेम पर तलते हुए पाँच से सात मिनट हो गए हैं। ये हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन होने लगा है। देखिए कचौरियाँ एकदम गेंद की तरह फूल गई हैं। इसे उलट पुलट कर हम करीबन दस मिनट तक तलेंगे, तब हमारी कचौरियाँ एकदम करारी तैयार होगी। दस मिनट हो गए हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं। एकदम खास्ता और बिल्कुल मार्केट जैसा मूंग दाल की कचौरियाँ बनके तैयार हुई हैं। इसे बनाने में हमें थोड़ा सा पेशेंस रखना होता है, क्योंकि इसे तलने में दस से बारह मिनट का समय लग जाता है। इस तरह से हम बाकी कचौरियों को भी फ्राई कर लेंगे। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। मूंग दाल की कचौरियाँ बनके सर्व करने के लिए तैयार है। एक kachori को मैं तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए एकदम खास्ता, बहुत ही अच्छा। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।